तो गाईज यहाँ पे अगर आप सभी लोग Instagram के application में कुछ specific message होते हैं जो की आपको अपने friend ने भीज़ होता है और उसी message का आप reply देना चाहते हैं यहाँ पे ओके इस basic message मतलब यह होता है कि आपको यहाँ पे कोई भी कुछ भी SMS करता है और यहाँ पे आप उसका reply देना चाहते हैं और उसी message को इस तरीके से left side message slide करके आप उस message का reply करना चाहते हैं तो वो guys आपके phone में Instagram के application में work नहीं करता है तो इस video में मैं आप सभी को इस problem का solution बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस problem को solve करना है तो आप सभी लोग इस video को पूरा end तक देखिए और अभी तक आपने like नहीं किया तो like कर दीजे और हमारे channel को subscribe भी कर लिजे तो चलिए guys वीडियो start करते हैं मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस problem को solve करना है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले तो guys आप सभी लोग अपने phone में Instagram के application को up to date रखिए या इनकी हमेशा update करते ही रहिए और यहाँ पर update करने के बद आपको क्या करना है यहाँ पर आपको setting में जानी है setting में आने के बद आपको application का option आएगा तो यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बद आपको manage apps का option आता है तो गाईज आपको यहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है यहाँ पे आपको सर्जबार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इस्टाग्राम लिख लेनी है और यहाँ पे यह जो अप्लिकेशन आएगा तो उसको ओपन कर लिजिए ओपन करने के बाद यहां पे आपको क्या करना है यहां पे आपको application permission का option आएगा तो यहां पे आपको click करना है और यहां पे आपको सारे के सारे permissions one by one click करके इस तरीके से allow कर ले जाएं तो आप सभी लोग permissions को allow कर लिजे सारे permissions को allow कर लिजे यहां पे जितना भी दिया हुए सब का सब permission allow कर ल का लेडिये.